रामभद्राचार्य, जगत गुरु रामभद्राचार्य। दोस्तों इनकी तस्वीर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही होगी। हालांकि दोस्तों इनको क्या बोलूं, इसकी तस्वीर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही होगी। दोस्तों ये शख्स बिल्कुल भी सम्मान के लायक नहीं है। वैसे तो ये अपने आप को जगत गुरु कहलवाता है, अपने आप को हिंदू धर्म गुरु, सनातन धर्म गुरु कहलवाता है, भगवा वस्त्र धारण करता है, लेकिन दोस्तों ये एक परसेंट भी किसी भी तरीके से सम्मान के लायक नहीं है, बल्कि ये एक नंबर का पाखंडी, एक नंबर का अंधविश्वासी, एक नंबर का धूर्त, एक नंबर का जातिवादी व्यक्ति है। दोस्तों इस व्यक्ति की एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर जमकर वायरल हो रही है। वैसे तो दोस्तों ये अंधा है, लेकिन दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि ये सिर्फ आंख से ही अंधा नहीं है, बल्कि ये दिमाग से भी अंधा हो चुका है। तो अपनी इस वीडियो के अंदर जो सोशल मीडिया पर इसकी वायरल हो रही है, इस वीडियो के अंदर ये दलित जाति का अपमान करता हुआ नजर आ रहा है, दलितों को अनाब शनाब बोलता हुआ नजर आ रहा है। दलितों में भी एक जाति है चमार जाति, उनके बारे में बेहद ही आपत्तिजनक टिप्पणी करता हुआ यह शख्स नजर आ रहा है। सबसे पहले आप सुनिए कि इस व्यक्ति ने चमार जाति के प्रति किस तरह के शब्दों का इस्तेमाल किया है।
वर्ण चमार, ये लिख लो। गोस्वामी जी कहते हैं कि जो राम जी को नहीं भजता वो चारों वर्ण चमार है। वो राम को भजने वाला उत्तम और चाम को भजने वाला नीच, ये, ये गोस्वामी जी का तात्पर्य है यहां।
तो दोस्तों इसने कहा है कि जो राम को नहीं मानता वो चमार है, राम को भजने वाला उत्तम और चाम को भजने वाला नीच है। यानी इसने जो चमार जाति है उनको नीच बताकर संबोधित किया है। खुलेआम ये शख्स जातिवादी टिप्पणी करता हुआ नजर आ रहा है। जब इसकी वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुई, उसके बाद तमाम लोगों के द्वारा, खास तौर पे जो दलित वर्ग के लोग हैं, उनके द्वारा इसके खिलाफ कैंपेन चलाया गया। इसको एससी एसटी एक्ट की धाराओं में जेल की सलाखों के पीछे भेजने की बात कही गई। उसके ऊपर भी जो भीम आर्मी के नेता हैं चंद्रशेखर, उनका भी बयान आया है और उन्होंने भी इस जातिवादी मानसिकता से ग्रसित तथाकथित, अ, संत को लेकर कहा है कि सरकार इसके खिलाफ कार्रवाई करे। यदि सरकार इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं करती है तो भीम आर्मी अपने तरीके से इसकी सेवा करेगी। इस प्रकार की बातें चंद्रशेखर के द्वारा कही गई हैं। सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, ये कोई पहली बार नहीं है, यह आदमी इससे पहले भी इस तरह की बातें कर चुका है। समय समय पर यह अपनी गंदी और घटिया जातिवादी मानसिकता को प्रदर्शित करता हुआ नजर आता है। खास तौर पर इसके दिल में एससी, एसटी, ओबीसी समाज के प्रति नफरत भरी हुई है। इसकी बातों से हमेशा ऐसा नजर आता है। जब मैं इसके बारे में रिसर्च कर रहा था तो मुझे इसकी एक और वीडियो मिली। उस वीडियो के अंदर तो यह ब्राह्मणों को भी नीच बताता हुआ नजर आ रहा है। यह कहता है कि यह ब्राह्मणों में भी सबसे सर्वश्रेष्ठ ब्राह्मण है और ब्राह्मणों में भी कुछ ब्राह्मण नीच होते हैं। इसका कहना है कि ब्राह्मणों में जो उपाध्याय होते हैं, पाठक होते हैं, चौबे होते हैं, इस तरह के जो ब्राह्मण होते हैं ये अधम ब्राह्मण हैं, यानी कि ये नीच ब्राह्मण हैं। और इन ब्राह्मणों के घर पे तो जिस जाति से ये आता है, जिस कुल से ये रामभद्राचार्य आता है, उस कुल के ब्राह्मण अपनी बहन बेटी तक नहीं देते हैं और ना ही उन ब्राह्मणों के घर की बहन बेटी को अपने घर पर लाते हैं। इतना ज्यादा नीच ये उन ब्राह्मणों को समझता है। उनके साथ उठना बैठना तक ये पसंद नहीं करता है, उनके साथ खाना तक पसंद नहीं करता है। उन जैसे ब्राह्मणों के साथ किसी भी परिवार का पारिवारिक संबंध बनाना भी यह व्यक्ति पसंद नहीं करता है। सोचिए दोस्तों, ये कितनी ज्यादा घटिया मानसिकता से ग्रसित व्यक्ति है। यकीन नहीं है तो इसकी ये वीडियो भी देख लीजिए।
जो नीच ब्राह्मणों, अधम ब्राह्मणों की चर्चा चलाई गई, हमारे यहाँ कुछ ब्राह्मण सरयू पारिणों में अच्छे नहीं माने, उनके यहाँ ऊंचे कुल के लोग अपनी बेटी नहीं देते। उपाध्याय और चौबे, त्रिगुणायत, दीक्षित और पाठक, इनके यहाँ हम बेटी नहीं देते और नहीं इनके यहाँ से बेटी लेते। क्यों लेते हैं? हमारे सरयू पारिणों में, मैं तो सरयू पारिण ब्राह्मण हूं, बता दे रहा हूं आपको। पहले मैं ब्राह्मण हूं, वो भी सरयू पारिण ब्राह्मण हूं, अभी एक का ब्राह्मण हूं, वशिष्ठ गोत्री ब्राह्मण हूं। पहले मैं ब्राह्मण हूं, फिर संन्यास, फिर साधु हूं, फिर त्रिदंडी सन्यासी हूं, फिर जगतगुरु रामानंदाचार्य हूं। मुझे अपने ब्राह्मणत्व पर प्राउड है। अन्यत्र
सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, इसको अपने ब्राह्मणत्व पे बहुत ज्यादा गर्व है। इसी वीडियो के अंदर ये रामभद्राचार्य कहता है कि मैं सर्वप्रथम तो ब्राह्मण हूं, उसके बाद सरयू ब्राह्मण ब्राह्मण हूं। यानी कि सबसे पहले तो ब्राह्मण है, उसको इस बात का गर्व है, और उसमें भी ये सरयू पारी ब्राह्मण है, इसको इस बात का गर्व है। फिर उसके बाद ये कुछ और है, यानी कि फिर उसके बाद ये अपने आप को संत मानता है, उसके बाद अपने आप को रामभद्राचार्य मानता है, उसके बाद ये अपने आप को जगत गुरु मानता है, उसके बाद ये अपने आप को अन्य समाज का गुरु मानता है।
यानी सबसे पहले ये अपने आप को ब्राह्मण मानता है, उसमें से भी अपने आप को सरयू पारी ब्राह्मण मानता है, जो इसके अनुसार सबसे ज्यादा सर्वोच्च होते हैं। अब बहुत सारे लोग जो हिंदू धर्म को बहुत ज्यादा तारीफ करते हैं, खासतौर पर बीजेपी के लोग, वो कहते हैं कि देखिए भैया, हिंदू धर्म के अंदर तो कोई जातिवाद होता ही नहीं है, कोई जाति की बात होती ही नहीं है। मैं उन सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि जरा इस रामभद्राचार्य की बात सुनो। तुम जातिवाद की बात करते हो, ये तो ब्राह्मणों में भी जातिवाद कर रहा है, ब्राह्मणों में भी ऊंच नीच कर रहा है। तो आप सोच कर देखिए दोस्तों, जब इस जैसे लोग ब्राह्मणों में भी ऊंच नीच करते हैं तो समाज के अंदर, हिंदू धर्म के अंदर कितना ज्यादा जातिवाद का बोलबाला होगा। हिंदू धर्म, सनातन धर्म जिसे कहा जा रहा है आजकल, एक लौता इस दुनिया में ऐसा धर्म है जो हर जाति के लोग अपने से छोटी जाति ढूंढ ही लाती है। यहाँ पर चमार जाति की बात हुई, यदि आप चमार जाति के लोगों से बात करोगे तो वो आपको साफ तौर पर कहते हुए नजर आएंगे कि जो पासी जाति है हम उनसे ऊंचे हैं। ब्राह्मणों में तो इसने बता ही दिया किस तरह से ऊंच नीच होता है। यादवों में भी मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग हैं जो ऊंच नीच करने का काम करते हैं, गोत्र के नाम पर बंटवारा करने का काम करते हैं। कोई अपने आप को ऊंच ऊंच बोलता है, कोई दूसरा अपने आप को ऊंच बोलता है। तो हमारे धर्म के अंदर, हमारे समाज के अंदर ऊंच नीच जमकर है, जातिवाद जमकर है। अच्छा, इसके अलावा इसकी एक और वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रही है, जिसमें ये एससी एसटी ओबीसी के प्रति जहर उगलता हुआ नजर आ रहा है। अपनी इस वीडियो के अंदर कहता है, यदि यही रहा ओबीसी एससी एसटी तो फिर थोड़े ही दिन में इस भारत में नेता लोग खूनी क्रांति को आमंत्रित करेंगे और उसको कोई बचा नहीं सकेगा। तुम में दम हो तो जाति के आधार पर दिया गया आरक्षण समाप्त करो। इसके अलावा ये कई बार अपनी वीडियो के अंदर ये कहता हुआ नजर आ रहा है कि हमारे यहाँ जातिवाद नहीं था। जो लोग जातिवाद की बात करते हैं, जाति के नाम पर आरक्षण समाप्त कर दे, जातिवाद अपने ही आप समाप्त हो जाएगा। तो ये बातें इसके द्वारा कही जाती थी। हालांकि मैंने आपको दिखा दिया किस तरीके से यह स्वयं जातिवाद करता है। एक जवाब इस वीडियो के माध्यम से मैं इसको आरक्षण के नाम पर देना चाहूंगा। इस जातिवादी पाखंडी रामभद्राचार्य से कहना चाहता हूं कि अबे रामभद्राचार्य, जो सुदामा कोटा वाला आरक्षण दिया गया है ईडब्ल्यूएस का, तेरे में हिम्मत है तो उसको भी समाप्त करने की बात कर, अपने आप जातिवाद समाप्त हो जाएगा। इसके अलावा जो हजारों वर्षों से तेरी जाति को जन्मजात आरक्षण मिला हुआ है, जिसके तहत तुम लोगों को दान दक्षिणा दी जाती है, भीख दी जाती है, जन्म के आधार पर बिना कर्म के ही सम्मान मिल जाता है, इस आरक्षण को समाप्त करने की बात कर, जातिवाद अपने आप ही समाप्त हो जाएगा।
दोस्तों, आरक्षण की व्यवस्था इसीलिए की गई थी क्योंकि हमारे समाज के अंदर इसके जैसे धूर्त और जातिवादी लोग मौजूद थे जो जातिवाद करने का काम करते थे। आप सोच कर देखिए दोस्तों कि आज के ज़माने में जब इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी का युग आ चुका है, ऐसे ज़माने में जब इस तरह के लोग खुलेआम मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, जहां सब लोग इसकी बात को सुन सकते हैं, ऐसी जगह पर बैठकर ये शख्स खुलेआम जातिवाद कर सकता है, तो इस जैसे लोग पुराने जमाने में जब मीडिया नहीं हुआ करता था, जब लोगों के पास जानकारी का अभाव था, तब सोचिए हमारे समाज के अंदर किस तरीके से जातिवाद हुआ करता होगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारे समाज के अंदर जातिवाद कभी नहीं था, ये तो अंग्रेजों की देन थी, अंग्रेजों ने जातिवाद बनाया। तो मैं उनसे कहना चाहता हूं, क्या रामभद्राचार्य को अंग्रेजों ने जातिवादी बनाया है? क्या रामभद्राचार्य के मन में जातिवाद का बीज अंग्रेजों ने बोने का काम किया है? ये तो अपने आप को संत बोलता है ना, ये तो अपने आप को हिंदू धर्म गुरु बोलता है ना, तो ये किस प्रकार का हिंदू धर्म गुरु है जब अपने ही धर्म के लोगों के प्रति इसके मन में द्वेष है, इसके मन में घृणा है, यहाँ तक कि जिस जाति से आता है उसी जाति में ये भेदभाव करने का काम करता है, तो ये किस प्रकार का अपने आप को संत बोलता है, अपने आप को जगत गुरु बोलता है, अपने आप को हिंदू धर्म गुरु बोलता है? तो मैं तो ये मानता हूं कि ऐसे तथाकथित धर्म गुरु हिंदू धर्म, सनातन धर्म के लिए अभिशाप हैं। और हिंदू धर्म जो आज पतन की ओर बढ़ रहा है, इसका सबसे बड़ा और मूल कारण इस जैसे तथाकथित धर्म गुरु है जो समाज में जातिवाद का बीज बोने का काम करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं अपील करना चाहता हूं कि इस शख्स की गिरफ्तारी होनी चाहिए, इसको जेल की सलाखों के पीछे भेजना चाहिए और सख्त से सख्त इसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। और इसने जो धर्म का चोला पहन रखा है इसको उतार देना चाहिए, समाज में नंगा घुमाकर इसकी परिक्रमा करानी चाहिए। आप में से जो भी लोग सहमत हो कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी दोस्तों, फेसबुक के ऊपर जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मेरा पुराना वाला पेज हैक हो चुका है, तो मैंने नया पेज बनाया है। आप सभी लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि नए वाले पेज को भी आप पहले की तरह ही सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी लोग उसको फॉलो कीजिए। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। और यदि आप लोग ट्विटर पर हों तो ट्विटर पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। मुलाकात करता हूं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।